तो वीडियो स्टार्ट होने से पहले मैं तुम्हें बता दूं, तुम में से बासठ परसेंट लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। जब पूरी वीडियो देखते हो और मजा भी लेते हो तो सब्सक्राइब क्यों नहीं करते हो? तो पहले दो सौ के के टारगेट पे पहुंचा दो, क्योंकि हम दो सौ के क्रॉस होने पे एक क्यू एंड ए करेंगे जिसमें तुम्हारे सवाल होंगे और हमारे जवाब। तो चलो शुरू करते हैं।
Dragon, Dragon, yeah, Dragon, Dragon Ball Z.
तो कहानी शुरू होती है, गेस करो कहां से?
London,
जहां बैरन इंडस्ट्री नाम की वॉनाबी गेमिंग कंपनी में चल रहा है इन दीदी का प्रेजेंटेशन,
PowerPoint,
जो इन अंग्रेजों के सामने हिंदी में प्रेजेंटेशन दे रही है और सारे अंग्रेज are like
I don't understand. I don't understand, bitch.
तो दीदी बोल रही हैं, सालो दो सौ साल राज किया तुम लोगों ने, तुम्हारी रानी माँ की। अब ध्यान से सुनो, ये सलमान भाई की पिक्चर नहीं है, shahrukh khan की है। तो साइंस से रिलेटेड थोड़ी बातें कर लेते हैं। हमारे आसपास बहुत सारी रेज होती हैं, जैसे वाईफाई, ब्लूटूथ, फोर जी और अब तो फाइव जी भी आ गया। हमारे पास एक नई टेक्नोलॉजी है जो इन रेज को हार्नेस करके होलोग्राम क्रिएट करती है। वाह। हाँ हाँ, छू लो, रेडिएशन की टेंशन मत लो, टेक्नोलॉजी के नाम पे सब बिकता है। <clears throat> Okay bye.
वाह, क्या एक्टिंग कर रहा है।
वहाँ इसी गेमिंग कंपनी में काम करता है हमारा साउथ इंडियन shahrukh khan. हाँ हाँ, साउथ इंडियन वर्जन भी है एस आर के का।
Variant identified.
तो ये काम करता है इस वॉनाबी गेमिंग कंपनी में जिसने आज तक कोई भी ढंग का वीडियो गेम नहीं बनाया है यार। और ये टास्क फोर्स का डायरेक्टर जो इस कंपनी का सी ई ओ है, इस पे डाल रहा है प्रेशर अच्छे गेम्स बनाने का, जैसे कि G T A, Assassin's Creed, Far Cry, Cyberpunk. नहीं नहीं, साइबर पंक नहीं, छी।
Oh, yeah, yeah, yeah,
और इसकी बीवी सूडो फेमिनिस्ट kareena kapoor, जो एम सी बी सी गाली में से माँ बहन को हटा के बाप भाई करना चाहती है।
तेरे बाप का भोचा, तेरे ताऊ का पोड़ा।
पंजाबी खून है ना, बचपन से सुनती आ रही है, अब थोड़ा चेंज चाहिए शायद।
तेरे भाई का भोचड़ा।
और इसका एन आर आई बेटा ब, बेटा बाल कटवा यार इसके कोई, जिसका नाम है ओए प्रतीक, जो खुद को कुछ ज्यादा ही कूल समझता है और अपने साउथ इंडियन बाप से चिढ़ता है, क्योंकि एन आर आई स्टेटस लगते ही कूल हो जाते हैं सारे इंडियंस।
Dude.
It's dude.
मारे जाओगे एक दिन।
और ये इतना सैडिस्ट है कि ये मानता है विलन ज्यादा कूल होते हैं और हीरोज होते हैं एक नंबर के गधे। ओ ओके, ये तो मैं भी मानता हूँ। क्या मैं भी एक सैडिस्ट हूँ?
है, तेरे को पता नहीं है लेकिन तू है।
पर एक लाचार बाप अपने बेटे की खुशी ही चाहता है ना यार, तो ये चाहता है कि बाप बेटे के रिश्ते हमेशा अच्छे रहें।
One slap.
तो साउथ इंडियन एस आर के से बोलता है, ओए प्रतीक, तेरे को विलन पसंद है ना, तो आज मैं एक ऐसा गेम बनाऊंगा जिसमें विलन बहुत स्ट्रांग होगा, जस्ट लाइक थेनोस, और हीरो बस नाम नाम का होगा, माइंड it. पर इसका बेटा अभी भी बहुत कूल है because of his N R I status and his knowledge, क्योंकि प्रतीक एक कंप्यूटर जीनियस भी है। हम्म, सही है यार, इसकी उम्र में हमारी क्लास में this is mouse, this is paint सिखाते थे और हम ड्राइंग के नाम पे लन पहाड़ बना के आते थे।
It's funny because it's true.
तो साउथ इंडियन एस आर के अपने वॉनाबी गेमिंग कंपनी में जाके बोलता है, अयो हम अब एक ऐसा गेम बनाएंगे जिसमें विलन सबसे मजबूत होगा और हीरो बस होगा। तो वैसे भी ये कंपनी बैंकरप्ट होने वाली है, तो सब लोग काम पे लग जाओ, वरना टास्क फोर्स का डायरेक्टर हमें वापस अपने गांव भेज देगा। Mind it.
तुम्हें मैं बनाऊंगा इडली वड़ा डोसा सांबर।
God damn, that was racist.
That was racist.
तो ये लोग लग जाते हैं काम पे, जहां ये रखते हैं विलन का नाम Ra.One. ऑब्वियसली यार सबसे खतरनाक विलन चाहिए। अच्छा नहीं, इसकी फुल फॉर्म है रैंडम एक्सेस वन।
कोई सेंस है इस बात की?
तो हीरो का नाम पक्का राम होगा, random access memory.
No, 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 no.
चलो हीरो तो बस नाम नाम का है मूवी में, तो नाम पे क्यों ही मेहनत करें। तो इसका नाम होगा जीवन, जिसका फुल फॉर्म है good one. Okay,
Well, that's just lazy writing.
तो ये लोग वी आर और मोशन कैप्चर टेक्नोलॉजी यूज करके Ra.One की प्रोग्रामिंग में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की कोडिंग करते हैं, ताकि वो चीजें खुद सीखता रहे। और जीवन पे मेहनत ही नहीं करनी तो शक्ल पे भी क्यों करें, तो एस आर के का ही फेस यूज कर लेते हैं। आफ्टर ऑल रेड चिलीज का मालिक है भाई। तो गेम के सिंपल रूल्स हैं। रूल नंबर वन, ये है arc reactor, I mean heart.
Wait a minute.
Thought we wouldn't notice, but we did.
तो जब तक हार्ट दोनों की बॉडी से अटैच होगा तब तक कोई भी नहीं मरेगा। रूल नंबर टू, गेम सिर्फ तीन लेवल का होगा, क्योंकि बड़ा गेम बनाते बनाते पिक्चर खत्म हो जाएगी। रूल नंबर थ्री, दोनों को थर्ड लेवल पे गन मिलेगी जिसमें सिर्फ एक गोली होगी, तो लास्ट में मरने का एक ही चांस मिलेगा और मारने का भी, है ना मस्त game।
That is a चूतिया आइडिया।
पर इस गेम में कुछ तो गड़बड़ है, because Ra.One game में स्माइल कर रहा है और बोल रहा है, और तो और मोशन कैप्चर सूट को गेम से कंट्रोल कर रहा है। वाह भाई, माना ए आई के लिए कोडिंग की थी पर इतनी एडवांस, क्या बात है। इलॉन चाचा सही कहते हैं, ए आई टेक्नोलॉजी इंसान को मरवाएगी, और यही बोल के चाचा ए आई में फंडिंग भी चालू है। क्या बात है, जय हो इलॉन चाचा की।
Shut up! You're stupid!
पर वेल, बेटा है अभी भी नाराज, तो इसको इंप्रेस करने के लिए गेम जल्दी जल्दी तैयार करते हैं यार। और टास्क फोर्स का डायरेक्टर रखता है डेमो इवेंट, जहां तीस चालीस साल के वर्जिन गेमिंग एक्सपर्ट्स को बुलाने की जगह घर परिवार वालों को बुलाया है यार। अबे ये तो बैट बॉल भी नहीं खेल सकते।
Oh, try me, bitch.
अब गेम का लाइव डेमो दे रहे हैं, तो ये नकली जैकी चैन के मूव्स Ra.One ऑलरेडी सीख चुका है, तो इसको गेम में अच्छे से पेलता है और दर्द बाहर हो रहा है। हम्म, इंटरेस्टिंग। ये अल्ट्रॉन बन जाएगा, मैं बता रहा हूँ। इसका मेन प्लग निकालो कोई, पर बेटा है इंप्रेस, तो नहीं नहीं मत निकालो, उल्टा इसे ले जाओ और गेम खिलाओ।
निकाल के दिखा।
तो ये अपने गेमिंग नेम लूसीफर से लॉग इन करके गेम खेलना शुरू। और सिंस ये गेमिंग इवेंट होते हुए भी यहाँ शराब और शबाब चल रही है, क्योंकि akon भाई है ना। ये कौन, ये कौन नहीं, akon नीचे फेंक इसको, मैं नाचूंगा। पर अपना प्रतीक ए के ए लूसीफर गेमिंग एक्सपर्ट है और इतना अच्छा है कि Ra.One को कूटे जा रहा है। लेवल वन पे कूट दिया, लेवल टू पे भी कूट दिया, और अब लेवल थ्री पे कूटने ही वाला होता है कि गेम बंद, बेटा घर चलो, कल स्कूल क्या तेरा बाप जाएगा।
Yes.
पर Ra.One की जल के लाल कि साला बारह साल के बच्चे ने पीट दिया इसे। इसकी माँ का बाहर आके मारूंगा तुझे लूसीफर, रुक जा। अंटी बंटी संटी, गेम छोड़ के गया तो तेरी।
हाँ हाँ आ जाना बाहर।
गजब बेइज्जती है।
और इतनी ईगो हर्ट हुई इसकी कि गेम क्विट करने ही नहीं दे रहा। तो चेक करना पड़ेगा कि क्या दिक्कत है इसकी। तो साउथ इंडियन एस आर के पार्टी के बाद वापस जॉब पे।
इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई?
और Ra.One इतना खतरनाक हो जाता है कि फिजिकल होलोग्राम टेक्नोलॉजी यूज करके साउथ इंडियन एस आर के पे कर देता है हमला। I mean try, पर बच गया। तो अब बहुत हुआ गेम गेम, अब बाहर आके राड़ा करना है। तो Ra.One रेस का यूज करके स्टैचू में घुस जाता है और गेम से बाहर आ जाता है। एलॉन चाचा को तो मिर्गी आ जाएगी ये सब देख के।
Yeah.
फिर इस जैकी चैन गेम डेवलपर का रूप लेके इसे मार देता है। ओके, पर एस आर के को समझ में आ जाता है सारा खेल कि साला ये गेम से बाहर आ गया और मेरे बेटे प्रतीक एक ए लूसीफर को ढूंढ रहा है ये। अयो तो भागो
भागो। Why are you running?
पर Ra.One अभी अभी दुनिया में आया है तो रास्ते में इसे रोक के पूछता है, भाई साहब लूसीफर कहाँ मिलेगा?
शैतान गली खतरा महल।
तुम झूठ बोल रहे हो।
अयो ल ल ल लूसीफर, मैं ही हूँ लूसीफर। अबे साले झूठ बोलता है, अब मर कामे हाँ में हाँ। और ये इसको ड्रैगन बॉल जी वाला कामे हाँ में हाँ मार के मार देता है। अरे रे रे रे, बोला था ना ए आई टेक्नोलॉजी खतरनाक होती है।
It's over. It's over.
अब घर में है मातम का माहौल और अपना साउथ इंडियन एस आर के R I P in peace हो गया यार। बट यहाँ Ra.One जो नकली जैकी चैन बनके लंदन की सड़कों पे लूसीफर को ढूंढ रहा है, बड़ा ही ढक्कन ए आई है, इंटरनेट पे ढूंढ लेना अंधे, वहां सब मिलता है।
सब कुछ से क्या मतलब?
पर प्रतीक को दिख जाता है कामेहामेहा के क्लूज जो मैच करता है Ra.One के कामेहामेहा से। मतलब Ra.One ने मेरे बाप को मारा, मम्मी Ra.One ने मारा है अप्पा को। चुप चुप हो जा तू, ज्यादा बोलेगा तो बाल कटवा दूंगी तेरे। अब चुपचाप सामान पैक कर ले, हम इंडिया जा रहे हैं। नहीं माँ नहीं, मैं नहीं जा रहा।
तेरे बाप का भोचड़।
और भाग के पहुंच जाता है बाप की कंपनी में जहां प्रेजेंटेशन देने वाली दीदी भी है। ओ भाई यहाँ तो तोड़ फोड़ हुई है, पुलिस इन्वेस्टिगेशन वगैरह नहीं हुई थी क्या?
नहीं।
बाकी एम्प्लॉयज नहीं आते ऑफिस में, हैं? नो वंडर इनके गेम्स नहीं चलते थे।
Oh, see, that's cold though. That's a cold one. Okay.
तो ये कॉल करता है नकली जैकी चैन के पास, जिसको बोलता है जैकी दादा मैं प्रतीक बोल रहा हूँ, पर अब क्या ही बोलूं, अप्पा को किसने मारा कोई क्लू है क्या? और ये लूसीफर को Ra.One ढूंढ रहा है, हैं? ये क्या बकचोदी है? इस ढक्कन को कोई बताओ असली नाम प्रतीक है मेरा और गेमिंग नेम है लूसीफर, पता नहीं किसको ढूंढ रहा है ये।
अच्छा।
कि तभी नकली जैकी चैन की लाश नीचे गिरती है। तभी ये दोनों समझ जाते हैं कि नकली जैकी चैन तो Ra.One है, तो चलो जीवन को जिंदा करते हैं, क्योंकि Ra.One जिंदा हो सकता है तो अपना जीवन क्यों नहीं है। अल्लाह लेट हो गया और मम्मी नीचे आ गई और Ra.One ऊपर आ रहा है, तो भागो, और Ra.One भी पीछे पड़ गया। जहां ये पूरे शहर की मां की चूड़ियां कर देते हैं। तो ये भाग के जाते हैं किसी कार पार्किंग या कार ग्रेवयार्ड में, जहां Ra.One इन पे गाड़ी फेंक देता है कि बूम जीवन आ गया गेम से सीधा जिंदा होके। प्लस ये फेमस क्रॉस कट जिसकी वजह से दो हज़ार ग्यारह में सबके बाल ऐसे ही हो गए थे।
Exactly.
और ये दोनों कामे हामे हाँ शुरू।
देखो देखो कितनी पावर है
तो Ra.One को हराने के लिए बिल्डिंग पे चढ़ जाता है, जहां फॉर सम रीजंस बिल्डिंग पे टॉक्सिक एक्सप्लोसिव टैंक रखा है। उस पे शूट करके इसका कबूम करके इसका हार्ट लेके वहां से निकल जाता है। और ये पहुंच जाता है लंदन में अपना एन आर आई स्टेटस छोड़ के भाग रही करीना और प्रतीक के पास। एंड सिंस इसकी शक्ल साउथ इंडियन एस आर के से मिलती है तो इसको भी ले चलते हैं ना माँ, प्लीज। और I don't know how ये एयरपोर्ट पे अचानक टिकट लेके इसको इंडिया ले आते हैं, जहां उतरते ही ऑटो वाले और कैब वाले के बीच में फालतू का राड़ा हो रहा है, जिसमें गुंडा अब करीना को छेड़ रहा है।
चलती क्या?
क्या बकवास कर रहे हो?
तो सेक्स के बाद एक्शन सेल्स।
जूते में पंखा है।
एंड मेनली चिट्टी टू पॉइंट ओ रोबो का कैमियो भी तो करवाना है। तो ये दोनों मूवी एक ही यूनिवर्स की हैं। हम्म, काफी पोटेंशियल था इस प्रोजेक्ट में।
थोड़ा ज्यादा हो गया।
तो ये अपने इंडिया वाले घर में जाते हैं, जहां प्रतीक जीवन से अच्छे से बॉन्ड कर रहा है, पर लोनली दुखी करीना को इसके पति जैसे दिखने वाले जीवन से हो रहा है <clears throat> attraction. Black mirror का एपिसोड याद आ गया यार।
अच्छा बात नहीं है।
पर जीवन का एक ही डर है, Ra.One वापस आ सकता है, कभी भी आ सकता है, फ्लाइट से आ सकता है, साइकिल से आ सकता है, पैदल आ सकता है, पर आ सकता है। और वेल, इंसान अपने डर के बारे में जब ज्यादा बातें करता है तो उसका दिमाग डर को असली रूप दे देता है। तो Ra.One जहां पिसा था वहां पे arjun rampal के किसी परफ्यूम का पोस्टर लगता है ऑब्वियसली, जिसमें से एक झटका लगा और Ra.One जिंदा। और ये arjun rampal बन जाता है because movie में इनको भी कास्ट किया था ना। और ये टास्क फोर्स के डायरेक्टर का माइंड कंट्रोल करके प्रतीक ए के लूसीफर का एड्रेस निकाल के इंडिया आ जाता है इनके पीछे पीछे प्लेन से ऑब्वियसली। और इंडिया आके मेले में लूसीफर को ढूंढ रहा है, क्योंकि टास्क के डायरेक्टर ने एड्रेस के नाम पे बस सिटी का नाम बताया था। अबे अल्ट्रॉन की तरह इंटरनेट हैक करना, साउथ इंडियन एस आर के की कोडिंग बड़ी अजीब है।
लगता है कच्चा खिलाड़ी है। हाँ? हाँ?
वहां ये जीवन परिवार समेत अपने पड़ोसी के इवेंट पे जाता है। And since Vishal Shekhar India में Akon को उठा के लाए थे तो पर जीवन को महसूस हो जाता है कि Ra.One आसपास ही है। ओए करीना, ये ले प्रतीक को, मुझे तुम्हें प्रोटेक्ट करना चाहिए, पर मैं अब अकेले ही भिड़ूंगा Ra.One से। ओके जीवन, पर प्लॉट ट्विस्ट, करीना तो Ra.One है। डैम! और प्रतीक हो गया किडनैप। तो Ra.One एक वेल मल्टी कैमरा शॉट और वेल एडिटेड फुटेज भेजता है, जहां ये बोलता है तेरी करीना को मैंने माइंड कंट्रोल करके भेज दिया किसी लोकल ट्रेन में सुसाइडल होने। इवन दो कोई सिंपल तरीका यूज करके मैं थोड़ा जल्दी काम करवा सकता था, पर मूवी स्ट्रेच करनी है ना भाई। और हाँ, प्रतीक मेरे पास है, बैरन इंडस्ट्री की इंडियन ब्रांच में पकड़ के रखा है मैंने उसे। तो वेल जा थोड़ा सी जी आई स्टंट दिखा, क्योंकि टिकट्स बेचनी है हमें।
Wait a minute.
अगर करीना को माइंड कंट्रोल कर दिया था और ये करीना बन गया था, तो इसका मतलब जीवन के साथ Ra.One नाच रहा था।
Okay.
तो ये बांद्रा स्टेशन तक भाग के लोकल बाय लोकल जाके ट्रेन के ऊपर से कूद कूद के साइड से उड़ उड़ के अंदर घुस के पहुंच जाता है माइंड कंट्रोल करीना के पास, और ट्रेन इंजन से अलग करके सीन का बर्निंग ट्रेन बना के सी एस टी के प्लेटफॉर्म नंबर पांच से ठोक के, I don't know how ये इंजन सीधा जाते जाते राइट कैसे मुड़ गया और स्टेशन के बाहर निकल जाती है ये ट्रेन।
कोई सेंस है इस बात की?
पर इन सब में करीना बच गई है और पूरी बिल्डिंग तबाह हो गई, पर इंसान बच गए। हम्म पर अब प्रतीक को बचाना है तो ये जाता है बैरन इंडस्ट्री के मुंबई ब्रांच में। एंड ra.One is like, और छोटे, पहली बात इस मूवी के बाद हम फ्रेंड्स नहीं रहेंगे क्योंकि क्या टट्टी बनाई है। तो मैंने प्रतीक को पकड़ के रखा है और मैं इतना बड़ा गधा हूं कि उसे लूज बांधा है, पता नहीं अब तक शायद खुल भी गया होगा। एनीवे, तो अपन दोनों लड़ते हैं एंड वेल वीडियो गेम शुरू, जहां ये लड़के लेवल वन क्रॉस करता है, फिर लड़के level two and finally level three पे पहुंच जाता है लड़ते लड़ते। मैं कसम से बोल रहा हूं, बड़ा ही छोटा, बकवास और अजीब वीडियो गेम है ये। मॉड्स कैसे डलेंगे, स्किन्स वगैरह कुछ इंफॉर्मेशन नहीं। बड़े आए बैरन इंडस्ट्री गेमिंग में घुसने वाले। बैरन सीमेंट बेचो, अंग्रेज समझ के लोग खरीद तो लेंगे।
सस्ता नहीं, सबसे अच्छा।
पर लेवल थ्री पे मिलती है इन दोनों को गोल्डन गन। तो ra.One से पहले खुद गोली खा के, ताकि उसकी गोली खत्म हो जाए, क्योंकि हार्ट अंदर नहीं था ना।
चीटिंग करता है तू।
तो वेल ये ले ra.One तेरी माँ का, और ra.One गया मर। पर मेरे को भी जाना होगा प्रतीक, ra.One को लेके गेम में वापस। प्लीज मेरी ब्राउजिंग हिस्ट्री डिलीट कर देना, बाय। वहां कुछ महीनों बाद ये वापस अपने एन आर आई स्टेटस लेने जाता है लंदन। एंड प्रतीक इतना बड़ा टेक जीनियस है कि जीवन को वापस गेम से बाहर निकाल देता है। इसका पार्ट टू वगैरह आने वाला है क्या? जवाब दो कोई, दस साल तो हो गए यार। तो इस कहानी से हमने क्या सीखा?
तेरे भाई का भोचड़ा।
एलॉन चाचा, स्टीफन हॉकिंस वगैरह वगैरह सब सही कहते थे, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मरवाएगी सबको एक दिन, या शायद हो चुका हो कब का और हम सब एक मैट्रिक्स के अंदर ही जी रहे हैं, अब क्या ही पता। चलो मैं तो शट डाउन होने जा रहा हूं, अगली वीडियो में मिलते हैं। पर जाने से पहले सब्सक्राइब बटन दबा के बेल आइकन दबा दो। इतनी फ्रीक्वेंटली वीडियोस डालते हैं यार, पर तुम लोगों तक नोटिफिकेशन ही नहीं पहुंचती, पता नहीं क्यों।
Whoa, oh, oh, whoa, oh, oh. Look that, look that, क्या बढ़िया मूवी, एस आर के के स्टेप्स कितने ग्रूवी। वो वो ए आई और सुपर हीरो मूवी, फिर भी क्यों फ्लॉप ये हुई। वो वो तुम सबकी है ये गलती, मूवीज नहीं चलती, पूछते हो फिर से रे ए, ए, बेकार स्टार किड्स है तुम, बड़ मास्टरपीस है, हॉल में क्यों नहीं जाते तुम सब CRIMINALS, बढ़िया मूवी करते फ्लॉप फ्लॉप फ्लॉप। CRIMINALS बढ़िया मूवी करते फ्लॉप फ्लॉप।
ओ फालतू की मूवी चले कितना कितना बढ़िया मूवी, इसको पिटना पिटना नहीं मिलता प्यार उतना उतना यह है इंडिया। फालतू की मूवी चले कितना कितना बढ़िया मूवी, इसको पिटना पिटना सोशल मीडिया पे जाके करते लाख बकैतियां।
CRIMINALS बढ़िया मूवी करते फ्लॉप फ्लॉप।
ओ फालतू की मूवी चले कितना कितना बढ़िया मूवी, इसको पिटना पिटना नहीं मिलता प्यार उतना उतना यह है इंडिया। फालतू की मूवी चले कितना कितना बढ़िया मूवी, इसको पिटना पिटना सोशल मीडिया पे जाके करते लाख बकैतियां।